आप सभी को चैत्र नवरात्रि की असीम शुभकामनाएं। चैत्र नवरात्रि का पांचवा दिन मां स्कंदमाता का है. इस दिन मां स्कंदमाता की पूजा भक्तजन करते हैं. मां स्कंदमाता की पूजा करने से सभी तरह की मनोकामनाएं पूरी होती हैं, शत्रुओं पर विजय मिलती है और निसंतान लोगों को संतान सुख मिलता है. सबसे पहले मन में सवाल ये आता है कि मां स्कंदमाता कौन है, मां दुर्गा के पांचवें विग्रह या स्वरूप का अवतार क्यों हुआ? चार भुजाओं वाली मां स्कंदमाता देवी पार्वती या मां दुर्गा का पांचवा स्वरूप है. ये चार भुजाओं वाली माता शेर पर सवारी करती हैं. इनके हाथों में कमल पुष्प होता है और अपने पुत्र स्कंद कुमार यानी भगवान कार्तिकेय को ये पकड़ी हुई हैं. भगवान कार्तिकेय को ही स्कंद कुमार कहते हैं. स्कंद कुमार, स्कंद माता का अर्थ है स्कंद कुमार की माता. पौराणिक कथाओं के अनुसार संसार में जब तरकासुर का अत्याचार बढ़ने लगा तो सभी देवी देवता, मनुष्य, गंधर्व, ऋषि मुनि सभी चिंतित हो गए. उन सभी ने माता पार्वती से तरकासुर के अत्याचारों से मुक्ति दिलाने की प्रार्थना की. उसके पश्चात आदिशक्ति ने अपने तेज से छह मुख वाले बालक स्कंद कुमार को जन्म दिया. आगे चलकर उनके हाथ ही तरकासुर का अंत हुआ और सभी को उसके अत्याचार से मुक्ति मिली. इस तरह से माँ दुर्गा का पांचवा स्वरूप माँ स्कंदमाता बनी. स्कंदमाता के पूजन से भक्तों को अपने हर तरह के रोग दोषों से मुक्ति मिलती है. नवरात्रि के पांचवें दिन की पूजा का विधान आपको अब बताते हैं. स्कंदमाता की पूजा से पहले कलश देवता अर्थात भगवान गणेश का विधिवत तरीके से पूजन करना चाहिए. भगवान गणेश को फूल, अक्षत, रोली, चंदन अर्पित कर उन्हें दूध, दही और शुगर, घृत और मधु से स्नान कराने के पश्चात देवी को अर्पित किए जाने वाला प्रसाद का पहले भगवान गणेश को ही भोग लगाना चाहिए. इसके बाद आचमन और फिर पान सुपारी भेंट करें. फिर कलश देवता के पूजन के बाद नवग्रह, दश दिक्पाल, नगर देवता, ग्राम देवता की पूजा भी करें. इन सब की पूजा अर्चना करने के बाद ही स्कंदमाता का पूजन शुरू करें. स्कंदमाता की पूजा के समय सबसे पहले अपने हाथ में कमल का फूल लेकर उनका ध्यान करें. इसके बाद स्कंदमाता का पंचोपचार पूजन कर उन्हें लाल फूल, अक्षत, कुमकुम, सिंदूर अर्पित करें. फिर घी या फिर कपूर जलाकर स्कंदमाता की आरती करें. इसके बाद अंत में माँ के मंत्रों का उच्चारण करते हुए उनसे अपनी भूल चूक के लिए माफी मांगे. माँ स्कंदमाता अपने सभी भक्तों का कल्याण करे, यही कामना है. India News की तरफ से आप सभी को चैत्र नवरात्रि की ढेरों शुभकामनाएं।